Dhyeya TV के न्यूज़ दिस ऑवर प्रोग्राम में आपका स्वागत है और मैं हूं विवेक ओझा। आज बात करेंगे मेघालय में पृथक Garoland की मांग के मुद्दे पर। 30 अक्टूबर को होने वाले बाई इलेक्शंस यानी उपचुनाव से पहले मेघालय को जातीय आधार पर विभाजित करने की मांग तेज हो गई है। मांग को लेकर दबाव बनाने के लिए दो दलों ने समन्वय समिति का गठन किया है मेघालय में। हिल्स स्टेट पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और गारो हिल्स स्टेट मूवमेंट कमिटी ने इस मांग के लिए पैनल बनाए हैं और मेघालय में दो राज्य होने की बात की है, एक गारो लोगों के लिए और दूसरा खासी जयंतिया लोगों के लिए। मेघालय के पांच मातृवंशीय गारो समुदाय प्रभुत्व वाले जिलों और असम के उन क्षेत्रों जिनमें गारो लोग रहते हैं, उन्हें मिलाकर Garoland बनाने की मांग हो रही है। मेघालय के 11 जिलों में से पांच जिले गारो हिल्स रीजन के रूप में जाने जाते हैं, जिसमें भारत की जनगणना 2011 के अनुसार लगभग 14 लाख लोग रहते हैं, जबकि खासी और जयंतिया पर्वतीय क्षेत्र में 22.44 लाख लोग रहते हैं। एक तरफ खासी जयंतिया हिल्स रीजन 15,546 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है, जबकि गारो हिल्स रीजन 10,102 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। मेघालय में कुल 60 विधानसभा सीटों में से गारो हिल्स रीजन की सीटें 24 हैं। मेघालय विधानसभा ने मार्च 2014 में पश्चिमी मेघालय में एक पृथक राज्य Garoland के निर्माण संबंधी प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। उल्लेखनीय है कि मेघालय वर्ष 1972 में असम के हिस्सों को काटकर बनाया गया था। अब अगर हम जानना चाहें कि मेघालय में पृथक Garoland यानी एक जो separate state की मांग है वहाँ पर बनाने की, वो कैसे शुरू हुई, उसका ओरिजिन क्या है, तो वो हम उस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। वर्ष 2009 में मेघालय में पृथकतावादी आंदोलन को बढ़ावा मिला जब उसी वर्ष गारो नेशनल लिबरेशन आर्मी का गठन हुआ और इसने हिंसक पद्धतियों के जरिए स्वायत्त राज्य की मांग का आंदोलन चलाया। मेघालय के पश्चिमी भाग में एक पृथक Garoland का निर्माण इसका मुख्य लक्ष्य था। यह उग्रवादी समूह गारो क्षेत्र, असम के गोलापारा और कामरूप जिलों में सक्रिय होकर कार्य करता है। भारत सरकार ने वर्ष 2012 में इस संगठन को आतंकी और अवैधानिक संगठन भी घोषित कर दिया था, क्योंकि इस पर हत्या, तस्करी, फिरौती, अपहरण जैसी चीज़ों का आरोप था और ये भारत विरोधी तत्वों के साथ गठजोड़ भी कर रहा था। अगर हम ये देखें कि ये जो संगठन है, ऐसे जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं, उनके मन में क्या है जिससे वो पृथक Garoland बनाने की बात कर रहे हैं, तो इसकी पृष्ठभूमि 1980 के दशक में लिखी गई थी, जब मेघालय में उग्रवादी गतिविधियों की शुरुआत हुई थी और वहाँ पर जो स्थानीय जनजातियाँ मेघालय में थीं उनके हितों की रक्षा के लिए एक उग्रवादी संगठन बना था जिसका नाम था HALC, और ये जो था इसने मेघालय की संप्रभुता या मेघालय को एक संप्रभु राज्य के रूप में बढ़ावा देने पर काम किया। लेकिन धीरे-धीरे उन्नीस सौ बानवे में एच ए एल सी में फूट पड़ गई, क्योंकि यह उग्रवादी संगठन केवल खासी और जयंतिया हितों पर ही जोर दे रहा था और गारो हितों पर यह ध्यान नहीं दे रहा था। तो गारो लोगों ने यह सवाल उठाना खड़ा कर दिया कि आ, हमारी उपेक्षा हो रही है, हमारे जो अधिकार हैं उन पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। यही कारण है कि मेघालय में आ, इसी के बाद एक आचिक मातग्रिक लिबरेशन आर्मी का गठन हुआ और इसने गारो हितों का प्रतिनिधित्व करना शुरू किया था। एक तरफ जहां एच ए एल सी का प्रमुख उद्देश्य मेघालय को खासी जनजाति प्रभुत्व वाले राज्य के रूप में मजबूती देना था, यानी एक मेघालय को खासी डोमिनेटेड स्टेट बनाना था, वहीं दूसरी तरफ आचिक नेशनल वॉलंटियर्स काउंसिल का उद्देश्य गारो पर्वतीय क्षेत्रों को मिलाकर एक आचिक होमलैंड का निर्माण करना था। यानी Garoland से पहले आचिक होमलैंड की भी मांग हो चुकी है कि गारो पर्वतीय क्षेत्रों को मिलाकर के एक separate state बनाया जाए जो आचिक होमलैंड होगा। और ये जो ए एन वी सी था, इस संगठन ने हिंसा को बढ़ावा देते हुए मेघालय में कानून और व्यवस्था को चुनौती दी थी। और फिर भारत सरकार ने जो अवैधानिक क्रियाकलाप निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ है, उसके तहत ए एन वी सी को अवैधानिक संगठन भी घोषित कर दिया था। तो इस तरीके से भारत सरकार ने कई बार जो है वार्ता करके इस मामले के समाधान के लिए प्रयास भी किया है, लेकिन समय-समय पर खासकर जब इलेक्शन का समय होता है तो ऐसी मांगें तेज हो जाती हैं और मेघालय में खासकर जो उग्रवादी संगठन हैं वो Garoland और गारो हितों को बेस बना करके अपने जो वेस्टेड इंटरेस्ट्स हैं उसे पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो ये था हमारा Garoland के बारे में जो जानकारी है। आपको ये जानकारी कैसे लगी इसके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगले प्रोग्राम के साथ जल्द ही हाजिर होंगे। नमस्कार।